हाई, स्लाम अलगूम, बुलाफ्टर नून, नमस्कार, सस्यकार, मत्रा की नगरीं के रादे, रादे, आठ महीने, आठ महीने का टॉर्चर, सबसे पहले आप सब लोगों का 138 करोण भारतियों का, अपने देश बास्चियों का, मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा, धन्निवाद अदा करना चाहूंगा, जिन्नोंने मेरे लिए शोशल मीडिया पे हो, चाहे दौाएं मागी हो, चाहे प्रातना की हो, चाहे मंदिर गया हो, गुर्द्वारा गया हो, मजिलों में, चर्च में, हर जहाँ जहां से इतनी दौाएं मेरे लिए हुई हैं, मैं सूझ भी नहीं सकता था कि लोग मुझे इतना चाहते हैं, आप सब का बहुत-बहुत शुक्या वरना तो इस बार जेल में इतनी, मतलब पांच दिन त खुद को पोशर का सिकार हो गया हूँ, पैर दिखो गए कभी, अभी दिखाता हूँ तो ऐसा लगेगा कि मतलब लकड़ी हो गया है, पर निकल आया बाहर, और जुडिश्री का बहुत शुक्या गजार हूँ, जुडिश्री ने बहुत अच्छा डिसिजन दिया है, वो मेर जुडिश्री ने बहुत अच्छा डिसिजन दिया है, और उन्होंने साफ साफ कहा है, पी डॉक्टर कफील ने जो अलिगर में भाशर दिया था, वो कोई भड़काव भाशर नहीं था, वो देश की यूनिटी के लिए, अखटनेता के लिए, एक जुपता के लिए था, और उन्होंने साफ साफ कहा है, डॉक्टर कफील ने हेल्थ पे बात किया है, इंप्लाइमेंट पे बात किया है, एजुकेशन पे बात किया है, रोटी, कपड़ा, मकान पे बात किया है, हाँ जरूर है, N.T.C.A. के खिलाब बुला है, N.R.C. खिलाब बुला है, पर ये भी कहा है कि जो भी प्रोटेस्ट हो गांदी जी के आहिंसा के सद्भावना के साथ होना चाहिए कोई हिंसा नहीं होनी चाहिए सबसे भाई मिलकर भाईचारे के साथ मिलकर सबको साथ हाना चाहिए पिर भी उसके बाद जिस तरह से मुझे टॉर्चर किया गया मुंबई एर्पोर्ट से पकड़ गया तालीस घंटे तक इंट्रोगेट किया गया स्टीफ की टीम ने ऐसे सवाल पूछे अरे आपने तो कोई पाउडर बना लिया है जिससे करोड़ों इंडियन मर जाएंगे मैं नेगा भया मैं डॉक्टर हूं बच्चों का मैं कहां से पाउडर मना लूँगा करोना की बात कर रहा है तो आप चाइना से पूछे आप सरकार गिना रहा चाहते हैं हमारे पास फोन रिकार्ड हम निकल लाई सुना दीजिए एक भी सबूत आपके पास हो तो मैं कोई पॉलिटिशन तो हूँ नहीं आप जपान गए थे मैंने गहां पाकिस्तान क्यों नहीं बोल दिया अरे जपान कैसे इंडिया से बाहर कैसे जा सकता ह कि मेरा जुडिशिरी के पास जमा है तो एक तरह से बहुत चौर्चर किया फिर जेल में रहके जेल में ऐसी जहां रखा जहां पेक सो पचास कैदी थे वो नौ महीने का बियाडी आक्सियन ट्रेजिडी के बाद जो नौ महीने का दर्द था उसको उससे जादा उससे कई पत्ली पानी की तरह दाल कच्ची रोटियां वही सुबा शाम खाना है जीना था उमीद थी कि आप लोगों से दुबारा मिल सकूँगा मुखातिब हो सकूँगा आप लोगों से बात कर सकूँगा और आप सबकी दुआये काम आई ही आज आपके साथ हूँ फिर से दुबारा हाँ आसे बाइं तन्वीव आई स्लाव अलकुम मत्रुआ की नगरी कृष्ण जी की पवित्य नगरी में रहे के बहुत कुछ सीखा कि किस तरह से भगवान कृष्ण ने कहा है कि कभी भी किसी को धोका नहीं देना अपना दिल साफ रखना यही धर्म होता है और हम लोग रमायड देखते थे नोवए से दसवए तक हर रोज आता था लागडाउन के टाइम भी तो उसमें भी जो उत्तर रमायड में महाश्री वालमीकी जी ने श्री रामचन जी को जब एक बात कही थी जब उन्होंने धनुशुडा उठा लिया श्री लवकुष के खिलाफी तो उन्होंने कहा था कि राजा का धर्म राज धर्म होता है राज हट नहीं पर यहां तो राजा मेरा बाल हट पे आ गया बच्चों की जान बचाने को अतनी बड़ी सजा दोगे भाई क्या बच्चों को जान बचाना इतना बड़ा गुनाह हो गया है सारी लोग फोन कर रहे हैं फोन नहीं कीजे कोई भाई में खुछ दिर बात कर लूँ बहुत दिनों बाद आठ महीने बाद आपसे राकेश शौदी साथ शुक्रिया वैबब आटक ठैंक यू यार ठैंक यू भीजान खान साथ सुन वार अलियू तू मैं कह रहा था कि महाष्री वाल में की नेरा श्री राम चंची से कहा कि बाल मत करो इस तरह से परताणनार देना नौ महीने उस वक्म जेल लखना फिर बहरायच वाले कांड में भी दो महीने जेल लखना फिर आठ महीने इतना टॉर्चर कराना जेल में बार बार सिर्फ यही कहा जा रहा था कि तुम उन सत्तर बच्चों की बात नहीं करोगे जो सत्तर बच्चे आउक्षिन की कमी से मर गए हैं उनकी कभी बात नहीं करोगे उनको भूल जाओ, कैसे भूल जाओ, अपने सामने मरते हुए उनको दिखा है कुरोना के टाइम, जब इस भारत में इंडिया में कुरोना ने इंट्री नहीं की थी 27 जन्वरी को मैंने वीडियो डाला था कुरोना पे लेके और उस वक मैंने साफ साफ कहा बताया था क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे इस से बचना है और 30 जन्वरी को पहला केस इंडिया में आया मैंने मानिनिये पधान मंत्री नरेन मोदी जी को 19 मार्ट को ही एक लेटर जेल से सुप्रिटेंडन जी के दारा बिजवाया और उसमें साफ कहा कि हम कम्निटी ट्रांस्विशन से बच नहीं सकते हमारा भारत देश ऐसा है क्योंकि मैंने पूरा भारत घुमा है, कितनी गरीबी है, एक घर में चार-चार लोग कैसे रहते है एक पूरी जुगी जो बड़ी बस्ती होती है, हजारों लोग उसी में रहते हैं जैदू भाई जी, तो उसमें रहते हैं, वो कैसे रहते हैं, वो कैसे दूरी, दोगच की दूरी रहो कह देना आसान होता है, पर वो इतना आसान नहीं है गरीबों के लिए कितने माइगरेंट बिचारे चलते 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 गए ट्रेनों में दब गए गरीबी कितनी है आज क्या हालत हो गई है हमारे देश की कुरोना वाइरस इस तरह से फैल चुका है कि हम दुना के दूसरे नंबर पे पहुच्छने वाले हैं ब्रजील को भी छोड़ देंगे च्रिंदनेंग मोजी किद्धी के दोस्ट ट्रम्प सहाब और ये इंडिया फस्ट और सेकेंड नंबर पे रह गया है 48 लाख कुरोना वाइरस केस हो चुकी हैं और 60,000 से जादा मौते हो चुकी है बहुत कुछ करना चाहता था इस कुरोना वाइरस के लिए आठ महिने में शायद बहुत कुछ कर सकता था पर करने नहीं दिया गया जेल में जान बूच के मुझे इस तरह से रखा गया कि मतलब समझ लिए कि ट्वालेट करने के लिए आधे दे घंटे के लिए लाइन लगा गण्वानि पढ़ती थी आ कि एगर्मी एतनी हो जाती थी कपड़ा पहन के पूरा नहां के पूरा विस्तर बिशा भिस्तर को भी भिगा देता था तब जाके लेड़ता था और वो डेड़र सो लोग पांसो चौटिस लोगों की रहने की जंगा है वो लेकिन सोला सो कैदी थे अब बताईए वहाँ पर कैसे सोशल लिस्टेंसिंग हो जाएगी वो एक खौप था लोगों की सांसेंस लोगों की बद्बुआं लोगों की मतलब पिशाब के महेक अरे एक टॉालेट होता था एक सो पचास लोगों के बीच एक टॉालेट किस तरह से जिन्दगी गुजरी है और एक बात बता दूँ स्री मैं नहीं सफ़र वक्त गया हूँ पूरी फैमली को हरा पारित किया गया है उसका कोई ब्यान नहीं है गोपाल दिछी थी शेखर जी मैं हायस कर रहा हूँ अपने सहत आप तो कुछ बनाओंगा वहां तो पतली दाल से जिंदगी बस चलानी थी तो मेरी बच्ची मेरा बच्चा जो ग्यारा महीने का था जब चल नहीं पाता था त जब ब्याइडी में सतर बच्चे मरे थे और उसक्त भी बिनाबाद के जھूट केस में फ़शा के जेल भेजेज दिया गया है जब नौ महिने बाद हाई कोड ने कहा गया रहे Dr Caffeeel की कोई गलती नहीं थी इंकॉ रिपोर्ट में आ गया रहे Dr Caffeeel की कोई गलती नहीं थी रही थी और बड़ी हो गई थी आज मेरे दोनों ही बच्चे मेरे ही दोनों बच्चे मैं मैं खुद अपना बाप होके मैंने दोनों बच्चे मुझे बाप पापन का मतलम नहीं समझते हैं अब बुजान का मतलम नहीं समझ पाते हैं पिता जी का मतलम नहीं समझ पाते हैं यह मेरी मा 65 साल की बुड़ी होके हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के चक्कल लगाती रही तब जाके ये जीत हुई है और जुडिश्री ने इतना अच्छा अडर किया है एक बात और करा दूँ STF का शुकर अगजार हूँ कि उन्होंने मुंबई से मथुरा लाते वक्त मेरा इंकाउंटर नहीं कर दिया विकास दूबे की तरह वरना तो शायद वो मुझे मार ही देते लोगों की आवाज को दबाना ही इनका काम है बहराल अडर आपको पढ़के सुनाना चाहूंगा इतना अच्छा अडर गुमिन माथूर साब ने सुप्रीम कोर्ट का भी दन्यवाद करूंगा वरना तो हाई गोर्ट मेल डेट पर डेट डेट पर डेट डेट पर डेट हर चौदा निन पर कैसे एक एक दिन कटेगा एक घंटे कटेगा यह सोचता था कैसे वो टाइम आएगा जब वो मैं बहान निकल पाऊंगा तब मेरी जज मेरी कोई बास सुनेगा इसलिए हम लोग सुप्रीम कोर्ट मेरी माँ 65 साल की बोड़ी माँ सुप्रीम कोर्ट गई और मैं सुप्रीम कोर्ट का शुकुर गुजार हूं जो उसने कहा कि 15 दिन में फ 2016 में मैंने जॉइन किया था 2017 में घटना हुई थी एक साल का जूनियर था मैं जूनियर मोस डॉक्टर अब फिर भी उन बच्चों को बचाने के लिए जीजान लगा दी और उसके बावजूद उनको जेल भीज दिया गया और यह यह नहीं इसके अलावा नहीं कि दपेटिशनर निजादर फैमिली मेंबर इंक्लूडिंग देटोनी वर कंटिनुशनी हरास्ट और विक्तिमाइज बाइज बाइज इंक्लूडिंग दिस्टिक अध्मिस्टेशन गोरकपूर बाइज सेवरेल मिल्स मेरे यानि की मुझे ही नहीं पूरी फैमिली को सरकार ने बुरी तरह से तोड़ना चाहिए मेरे भाई पर गोली मारी गई थी आपको याद होगा शायद वहां पर जहां पर चीप मिस्टर खुद मौजूर रहते हैं वांसो मीटर दूरी पर आज तीन साल होने जा रहे हैं उस बात को एक भी कोई गिरिफ्तारी नहीं हुए कोई चार्ज नहीं हुआ है बहराल आते है है जो लोग कहते हैं कि भाशन में गलत दिया था उसके बारे में तो कहते हैं कि मैंने फरटा हुआ को कहते हैं कि मैंने दो धर्मों के बीच का लिजिशन के बीच हईर्मिटिय एट्टर वाइलेंस प्हालानी कोशिश सीश श की और फिशिए का उन्हों ने पूरी पूरी स्पीच लिखी एक एक लाइन लिखी है कि जो मैंने बोला है और उसमें उन्होंने कहा है कि मैंने ऐसा कोई बात नहीं की थी जो कि किसी भी धर्म के बीच में नफरत पहलायैं मैंने बात की देश की अखणिनधा की यूनिटी में बात की थी हेल्थ की इंपोईमिट की एकनॉमी कि रोड की हाउसिंग की मैंने बात की थी उन 70 बच्चों की जो 20 आडी मर गयें। मैंने बात की थी कि हमारे 50% कैसे कूपोशल का Шिकार हैं। मैंने बात की थी कि इंडिया कैसे एस और चाईवी का है बनता जा रहा है मैंने बात की थी कि 72 परसंट आप पॉपुलेशन हमारी अभी भी हेल्थ स्ट्रक्चर महां पर है नहीं आज हालत दिखाई दे रही है ना आज कहे रहे हैं हम इतना जीडीपी खर्चा करेंगे एक पर चास हजार बच्चों को देखे मुश्क में दवाईयां दिया केले नहीं किया बहुत से डॉक्टर बहुत से लोग में सामिल थे बहुत लोगों ने साथ दिया पर हुआ उसको भी दवा दिया गया इस कुरोना को टाइम के मैं जब रियली काम कर सकता था शायद कोई नई द बैराल भार आ गया हूं कोशिश करूंगा और फिर से मुखमंत्री योग्या दितनाज जी से निवेदन करूंगा कि मुझे नौकरी पे वापस ले लें तीन साल से सस्पेंट किये हुए हैं कैसे जिन्दगी चल नहीं है कैसे फाइंशल कंडिशन है आपको बता नहीं सकता स पर लड़ा कहते हैं ना इस जुन की दौर में जुबा कौन कहते हैं ना कि इस जुन के दौर में जुबा कोले या कौन अगर हम भी चुप रहेंगे तो बोले या कौन तो बोलना ज़रूरी है किसना किसी को पुर्बानी देनी होगी तो शायद उपर वाले ने मुझे चुना है बहराल बाहर आ गया हूं खोशिश करूँगा कि सबसे पहले बिहार आसाम केरल करनाटकार कमिलनाडू जहां पर बार आई हुई है बार बार से तो बहुत बड़ा होता है घर डूप जाते हैं घर तूर जाते हैं लोग विखर जाते हैं लेकिस सबसे असम झाली होता है जब बार का पानी चला जाता है पिछली बार हम लोग पानी चाहूंगा क्योंकि बार्ण को पानी बीतने कि बाद बहुत सी बीमारिया आती है महा मार या उती है चिक जाता है प्योडिया दिंगो अजिब कालरा important है कॉक्स कि κα्रा Habrahim बहुत वोता है उस्ते काम करना करूं और कोशिश करूं कि कोई नई दवा इजाद हो पाए जिससे हमारा देश क्यों कि और किसी की मौत नहीं बढ़ता जा रहा हर रोज हजाल लोग मर रहें एक का भी मरना बहुत खतरनाग बार जिसके घर में परिवार में एक मौत होती है वही हो जानता है एक भी मौत होती है यहां तो सब 65-65,000 लोग मर चुके उस पर काम करना चाहूंगा और अगर वैक्सीन के लिए कहेंगे कि मैं गिनी पिक बन जाओं मेरे उपर रिसर्च हो जाए मैं खुद की का लगवालूंगा अपने आपको वालेंटियर करूंगा मैं यह मेरी नई योजन है अभी कुछ दिन अपने बच्चों के साथ रहना चाहता हूं अभी तक मिल नहीं पाया हूं कल भी आप सोच लिजिए कल साड़े ग्यारा बजे डिस्टिक जेल मत्रा में आर्डर पहुंच गया था हाई कोड का लिकिन फिर भी 12 घंटे तक यह लोग यही कोशिश करते रह है कि किसी तरह से कोई और केस में भसा दें जैसे इन्होंने पिछली बार अलिगर में जब मुझे ग्रिफदार किया था मुंबै तो जब मुझे बेर दस फरवरी को मिल गई ती तो चार दिन तक चार दिन तक कोड़ के आदेश के दो दो बार आदेश के बाउजिव जाती है आज तक कभी आपने सुना है मैं किसी इंदो मुस्लिम सिखिसाई किसी में धर्म बिके बेद्भाव में करता हूं पचास जार जो बच्चों को देखा पूछा कोई कौन गरीब है कौन अमीर है कौन किस जाती का है कौन किस धर्म का है उस पे जाम लगाओगे इसाम वो लगाते हैं जिनका खुद का दिमाग गंदा होता है जो भरा होता है गंदगी से वो दिमाग वो लगाते है अभी यूप अभी यूपी से घर नहीं गया हूँ, गोरकपूर नहीं गया हूँ, क्योंकि लोग कह रहे हैं कि सरकार अभी किसी न किसी किसी के इसमें पसाने की कोशिश कर रही है, फिर से कुछ कर दें या इनकाउंटर कर दें, मरवा दें, हो सकता हो, आपके बीच में ना रहा पूँ, हो सकता हो यह हमारी और आपकी आखरी मुलाकात हूँ यादो जी जी सही कहा रहा है मिनास गलिया आप थैंक यू शुक्रिया शुक्रिया मोहंचांजिंगी चोजी समर साब थैंक यू तो मैं कह रहा था कि कोरोना वायरस एक ऐसी डिजीज है जो फैलती ही रहेगी मैंने उस वक्त 19 मार्च को ही लिग दिया था कि 30-40 लाख लोग उस वक्त मैंने एस्टिमेट किया था कि अफेक्टेड होंगे और अलेडी 30-40 लाख लोग नहीं आएगी अभी यूपी बिहार और मदपदेश जैसे ही इलाकों में जहां बहुत पापुलेशन है वहां ये फैलने वाला है और बुली तरीके से हमें बहुत काम करना पड़ेगा हमें मुझे आप सब की बहुत जरूरत है आप सब का बहुत सहयोग की जरूरत पड़े जी सहसाद साब जी वांडे साथ नमस्कार नमस्कार रादे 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 किस्टा की नगरी में हो विन्दावन जरूर जाना चाहूंगा एकबार ठाकुर जी की दर्शन करने के लिए बात यहां पर लोग मन की बात करते हैं लेकिन यह नहीं बताते हैं अब आप देख लिए हम लोग तो टी वी पे देख रहे हैं पिछले तीन महीने से शुषान सिंग सिंग भाई फून नय करो फून करने के बाट बार बार पॉस हो जा रहा है राजपूत की तीन महने से लगातार टीप बात किये जा रहे हैं मन की बात कर रहा है कि हमारा जीडीपी कल परसों जीडीपी शायद रिलीज हुआ है और हमारा जीडीपी जो है भाई फोन नहीं करो मैं कह रहा हूं कोई फोन ना कीजिए प्लीज कुछ बहुत दिनों बाद आप लोगों से मिला हूँ आप लोगों के चेहरे दिखाई दे रहे हैं मुझे समसुन मलिक साब नूर खान रियान खान साब अधित्राज साब अफ्ताब तो आप सबसे बात करना चाहूंगा फोन ना करें तो मैं कह रहा था कि जो में बातें हैं टीवे डिवेट जो होती है वो नहीं हो रही है शाइद किस्ति V नहीं हो रही है किस तरह से माइग्रेंट हमारे करोड़ो लोग किस तरह से पैदल चले और चलते चलते मर गए उस धूप में कड़ी धूप में मर गए यह बात नहीं हो रही है कि unemployment कितना बढ़ गया है लोगों को नोकरिया नहीं है लोगों को खाने को नहीं है पांसो रुप्या आपके account में डाल दिया गया है अब आपको तीन महीने तक पांसो ओर उपशा Rs. चलाइए, पांच किलो चावल दे दिया गया है, आप पुरी आठ लोगों की फैमली है, खाते रहिए, तिन चस्ट आछे महाईने तक. बात जो है रियल इशू पे होगी ही नहीं, एजुकेशन पे होगी ही नहीं, इंप्लाइमेंट पे होगी ही नहीं, हेल्थ पे होगी ही नहीं, हमारा जो कोई भी आपको हास्पिटल देख लिए, ये क्या हालत हो गई है, कोई भी सरकारी हास्पिटल में जाना नहीं चाहता है, आपने ध्यान दिया है कोई भी बड़ा मंत्री कोई भी बड़ा अधिकारी कोई भी बड़ा जो है चीप मिनिस्टर हो या कोई भी मतलब मैं नाम नहीं लूँगा सब लोग विदानता में जाके इलाज करा रहे विदानता यानि की नर्डा में करोड़ों रूपे का इलाज करा रहे हैं लें कोई भी सरकारी हास्पिटल में नहीं जाना चाहता है क्यों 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 सरकारी हास्पिटल के हालत खराब है वहां गरीब जाएगा गरीम मरेगा और गरीम मरता है तो मर जाने तो क्या फरक पड़ता है तो जो लोग ये सुचते हैं कि बार-बार जेल में डालके, मारके, पीटके, तोड़के, यहां मारो, यहां मारो, उल्टल पड़ला आथ को डंडे से मारो, गान लाल कर दो पूरी तरह से, पैर पे मारो, करते रहो, ये एकदम तोड़ दो इसको, तो वो शायद नहीं जानते ह हैं कि एक बात सिखाई गई थी कि डरना नहीं है, I won't bend, I won't bend, मैं जुकूंगा नहीं, डरना आता नहीं हमें, चाहे जितना भी ज़रा लो, हर बार एक नहीं ताकत से उठेंगे, चाहे जितना भी जुका लो, कहते हैं ना कि, लोग हमें दुश्मने जां कहते हैं, अरे हम इस मुल्क की मिटी को भी अपनी मा कहते हैं, उसको तुम जो है, उस पे एनसे लगा देते हो, कोट ने कहा है, कोट ने कहा है कि जो कुछ है, यह अव्यद एनसे लगा है, सारा अव्यद लगाए, देखो कि क्या हालत बनाई है, बत्टी साव आ बोल ले वो तो, देखो क्या हालत बना दी है, मै कुh वोशर के लिए बो कर रहा था, यह देखो, यह टांगे हैं मेरी यह हाथ है कि खाना जो है कि नगी का जो मैं खुद को पोशर का बच्चों का इलाज क्या करता था आज खुद को पोशित हो गया घरवालों को किस तरह से परशान किया गया है वो बता नहीं सकता पर आप लोग जो 138 करोड देशवासी हैं मेरे उन सब का साथ मैं कभी भूलूंगा नहीं खासकर कुछ लोगों का जो लोग बहुत करीब थे इंद्रा जैसिंग मैं पुजयल आयूबी एबाद सहाब मनोज सि मनी सिंग मनी सिंग एडविकेट मनी सिंग दिलिव कुमार साहब नजल इसलाम साहब आएसे बहुत से लोग हैं बहुत से लोग मेनाक्षी शुक्रा मैं इर्फान गाजी यहां आली करके इर्फान गाजी सहाब बहुत से लोग हैं सबका नाम तो नहीं ले सकता मैं बहुत से लोग 138 क्रोर्ड लोग है सबने बहुत मड़त की है सबका बहुत-बहुत शुक्तिया जल्दी बिहार आ जल्दी हम डाटर कफील खान मिशन इसमाइल फाउंडेशन के तहट कैम लगाएंगा और इस बार एक बड़ी टीम बनाके एक साथ कई जहां पर असम बिहार तमिलनाडू करनाटका केरल आंद्रपरदेश जहां जहां पर मद्परदेश जहां जहां पर बाड़ने बस्चिम ब अपना गुरखपूर अपना उत्तरपरदेश हर जहां जाना चाहूंगा पूरा भरत में टीम बनाके हम इस बार एक बड़े लेविल पर कैम करेंगे और इसमें आप सब का बहुत सहीयोग चाहिए मैंग वर्मा साहब आप कुछ लोगों से बाते कर लेता हूं मैंग वर्मा साहब सही कह रहे हैं दाड़ी कल काड़ दूंगा बच्चों का इंतजार कर रहा हूं बच्चे आ जाए एक बार उनसे मिलनूं उसके बाद मेरी गोटी वापस आ जाएगी अबनीश चाहवरा साहब जी हाँ बहुत मारा बहुत मारा फिजिकली और मेंटली बहुत टार्चर किया फिजिकल मेंट टार्चर होता है वो इस तरह से होता है कि शायद जख्म थोड़े भर जाते हैं पर जो मेंटल टार्चर होता है वो बहुत दिनों तक रहता है दिमाग खराब हो जाता है इन आठ माईनों में देखिए किस तरह से जुनियां आ गई हैं किस तरह से काले पड़ गया हूं किस तरह से जो हैं दस साल बुड़ा कर दिया है जुबेर पीके साब बोलना जरूरी है बोलेंगे नहीं तो कहते हैं कि बोलेंगे नहीं तो किसी को तो बोलना पढ़ेगा जैदू जैदू साहब आपने वहां से बैठके हाँ इंडिया से बाहर बाहर गल्फ कंट्रीज में यूएस से यूके से केनेडा से सुजरलेंड से बहुत से खत मेरे पास आया करते थे वहां पे जेल में उन सब को बहुत-बहुत शुक्रिया है सत्या सिर्कान आप अमबेट करके कांस्टिशूशन में बिलीव करना है और उसी की वज़ा से मैं बाहर आया हूँ कुछ लोगों ने सरकारी एजन्सियों को जिस तरह से अपने कबजे में करके लोगों को परतारीत करते हैं वो सही नहीं है आटोक्रेटिक है तो डेमोक्रेटिक कंट्री ह है तो डेमोक्रेटिक कंट्री में आपको फ्रीडम आफ स्पीश एक आर्टिकल 21 में दी गई है लिबर्टी सुतनता समझ गये तो बोलना जरूरी पड़ेगा हम नहीं बोलेंगे कुर्बानी देनी होगी किसी ना किसी को कुर्बानी देनी होगी तुर्त मस्मस शिरों कुमार साब यस थेंक्यो शाइना मुजर्बिया सिदानस्श कुमार हां कुछ दिन एक्सरसाइज करूंगा और हैल्थ बनाओंगा यूद्ध जिन्दा रहना है आप लोगों के बीच रहना है और काम करते रहना है तो हेल्थ पे भी ध्यान दूंगा डेरिक कुजर थेंक यू जरूर मैं करूंगा थेंक यू शुबान जमाल सावा मुहमत कलापटी फ्रम दुबई आलदाबेस थेंक यू मैंने कहा ना गल्फ कंट्री से बहुत कार आया बहुत मिला है किरल के लोगों ने बहुत सयोग किया हुआ है पुरा साउद ने पुरा न अभी हमारे कई भाई अभी बहुत जेल में हैं उनके लिए हमें आवाज उठानी पड़ेगी मैं बच्चों के साथ नहीं हूँ चुकि कल रात में पुलिस की घेराबंदी हो रही थी और कुछ और बाते हो रही थी जिसको हम डिसकस नहीं कर सकते हैं तो इस वज़ा से अभी बच्चे मेरे पास पहुंचे नहीं हैं मैं अभी अपने बच्चों को देख नहीं पाया हूं आखें तरस रही हैं गले मिलना चाहता हूं अपने बच्चों के साथ अपनी मा की गोद में लेट के रोना चाहता हूं रोना चाहता हूं सीरिसली रोना कर दिया है इक बार उनसे मिलना चाहता हूं तो है एक बार एक बार महा की गोद में लेटके सो ना चाहता था हूं यार पहता है दो गंटे पेरा लगता था था इन्साप भी एक सो चाहुआ चाहलीस कैदी नसर नम्हान नहीं सकुसल हैं चे बजे सुबा पांच बजे सुबा लाइन लगाओ परेड लगाओ आठ महिने तो मैंने अभी चार पंजे के लेटर में सायद लिखी आप लोगों सायद मिलना होगा चंद मित्रा साहब थैंक यू मुदसी साहब बुश्रा दीपक जादो अमजद पंडी जी तयव खान रोहित शुवम जैपरकास चाचा बिजेश बिजेश सिंग की बड़ी आदाई जो गुरत्पूर में थे योगेश सिंग जी सब आप लोग का सब लोग का बहुत बहुत धन्यवाद है कुछ और पूछना चाहेंगे कि फिर मिलेंगे बहुत बहुत शुक्रिया आप सब का आदम गाहाँ आपको भी फूल गुलाब का फूल आप एक बात लास्ट में बस यही कहना चाहूंगा कि आप सब की वजा से ही आप सब की मेरी फैमली तो दोड़ी ही मेरी माँ बुड़ी माँ लोवर कोट से लेके मदवाली गड़ कोट से लेके अलाहाबाद कोट और फिर दिल्ली इस कुरोना वाइरिस के टाइम में 65 साल की उमर में भूम रही थी एक वकील के पास दुक्रे पकपड़ा के रो रही थी कि किस तरह से में बहर आ जाओं तो उनका तो ही योगदान भाई बेयनों का तो योगदान ही आफ सब को ही बहुत बहुत योगदान है आफ सब के विना स्यद्ट जोटूटर बमें ने सुना 12 लाख लोग एक बात हो गए हैं टूटर एकाउंट म सब्सक्राइब को आड़र आ गया जिसमें बार साफ साफ कहा गया है कि या जी सन्नी परिजाची सी कि यह इलीगल था जस्टिस प्रिवेल यस अमिज सोहल साब मुंम्मद गयूर कहिशी दिनेश कुमार यादो जी कुछ दिन अपने परिवार के साथ रहेगा मेडिया से दूर रहूंगा जी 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 जरूर जरूर राकेश चौदी साथ थेंक यू आदिल थेंक यू आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया बस अपनी फैमिली का इंतिजार कर रहा हूं शायद कुछ घंटों में उनसे मिलूंगा और कुछ दिनों में ही आपके सामने नए जोश में नए जोश के साथ फिर से सामने आऊंगा आपके साथ जी मैथ्यू साहब मिर्दुला मिर्दुला हाओ आर यू अबैद सनोच कुमार जी तैंक यू डाटर किर्ति सिना मुदसिर खायमत साथ जी जाजिब इतने सारे गुलाब मत भेजिए भाई बस बस नए अमिद्दिन साहब जैसे आप कह रहे हैं कि वैसे ही आप लोगों का साथ चाहिए होगा हम लोगों को जो में बिसिक एश्यू है रोटी कपड़ा मकान और स्वास्त और नौकरी और सिक्षा की बात करनी है उस पर ही हम लोगों को काम करना है कि हर गरीब को 138 करो भारतियों को देश्वासियों को उनका अधिकार मिले चाहिना जो है घुसा जा रहा है देश के अंदर इस तरह से नहीं हमारे सैनिक पाकिस्तान के सरहदों पर मारे जा रहे हैं रोज उस तरह से नहीं सबको मोटोर जवाब देना है पर किसरी बार मेंने जो है प्लाइटीस बेड का आफ वांसो बेड का इनके फ्लाइटीस बेड का स्टार्ट करने वाला था उस वक्पॉटर कफीचe मिसं समा इसले पाउंडिशन की फिर से कोशिक करूंगा बंसें पे हीर यादो लश्कर साहब फिर से स्टार्ट करूँगा और कोशिश करूँगा कि जमीन जल से जल ले लूँ और हर गरीब का वहाँ पे फ्री इलाज हो ऐसे ही जैसे बड़े-बड़े हास्पिटल में नोड़ा में और गुर्गाउं में और दिली में और एम्दाबाद अक इंशालला जी आप सबका सही होगा इसकी जरूत होगी जै हिन जै भारत जै मुल्निवासी जै भीम बंदे मात्रम जैसमाजवाद